क्रिमिनल है टीम इंडिया के तीन खिलाड़ी, किसी पर लगा रेप का आरोप तो किसी ने कत्ल के आरोप में काटी जेल। तो भैया आज की इस वीडियो में हम ऐसे खिलाड़ियों की बात करेंगे जो एक समय में क्रिमिनल हुआ करते थे या किसी कारणवश जेल जाना पड़ा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। भारत में खेल को धर्म माना जाता है। फैंस बढ़िया खेल खेलने वाले खिलाड़ियों को भगवान का दर्जा देते हैं, लेकिन इस खेल को कई बार खिलाड़ी अपनी करतूतों के वजह से कलंकित कर देते हैं। cricket में फिक्सिंग तक की घटनाएं भी हमेशा सुनने को मिलती रहती है। खिलाड़ी ऑन फील्ड में अपने खेल से सुर्खियां बटोरते रहते हैं, वहीं फील्ड के बाहर कई सारे खिलाड़ी ऐसे हैं जो अपने गलत करतूतों से सुर्खियां में बने रहते हैं। आज हम उन्हीं तीन खिलाड़ियों के बारे में जानेंगे जिनके ऊपर मानव तस्करी, मैच फिक्सिंग, रेप व मारपीट आदि के जुर्म में सजा काट चुके हैं। नंबर तीन पर है अमित मिश्रा। भारतीय टीम के लेग स्पिनर अमित शर्मा पर महिला से मारपीट का आरोप लगा था। इस जुर्म में उन्हें जेल भी जाना पड़ा था। बेंगलुरु पुलिस ने 2015 में एक होटल के कमरे में एक महिला से मारपीट के आरोप में गिरफ्तार किया था। हालांकि पुलिस से पूछताछ के बाद पुलिस ने घंटे बाद अमित मिश्रा को छोड़ दिया था। मिश्रा पर महिला पर हमला करने और चोट पहुंचाने के लिए भारतीय दंड संहिता के धारा तीन सौ चौवन और 328 के तहत मामला दर्ज किया गया था। नंबर टू पर है सिद्धू, जो कपिल शर्मा में हंसते रहते थे। वही भारतीय टीम के पूर्व खिलाड़ी नवजोत सिंह सिद्धू पर हत्या का मामला 1988 में दर्ज हुआ था। 2022 में सुप्रीम कोर्ट ने सिद्धू को एक साल की सजा सुनाया। 25 साल के सिद्धू ने पटियाला में 27 दिसंबर 1988 के दोपहर गुरनाम सिंह को रोड रेज के मामूली विवाद में सिर पर मुक्का मार दिया था। इसके बाद पैंसठ साल के गुरनाम सिंह को अस्पताल ले जाया गया, वहां उनकी मौत हो गई। रिपोर्ट में मौत का कारण दिल का दौरा बताया गया था। और नंबर वन वाला खिलाड़ी है श्रीसंत। 2013 में आईपीएल मैच में फिक्सिंग करने के आरोप में भारतीय तेज गेंदबाज श्रीसंत दोषी पाए गए थे। इसके बाद उन्हें बीसीसीआई ने आजीवन प्रतिबंध लगा दिया था। उन्हें सभी प्रकार के cricket से प्रतिबंध कर दिया था, लेकिन उनकी गलती स्वीकार करने के बाद बीसीसीआई ने आजीवन प्रतिबंध हटाकर सात साल कर दिया था। आईपीएल स्टॉक फिक्सिंग के आरोप में वह 26 दिन तक तिहाड़ जेल में बंद रहे थे। श्रीसंत के साथ राजस्थान के दो और खिलाड़ी अजीत चंदीला और अंकित चौहान पर प्रतिबंध लगाया गया था। इस घटना के बाद कई नामी चेहरे बेनकाब हो गए थे। राजस्थान रॉयल्स और चेन्नई सुपर किंग को दो साल के लिए प्रतिबंध कर दिया गया था।